नमस्कार दोस्तों, मैं पप्पू सर आपके अपने यूट्यूब चैनल PS Tricky Classes में स्वागत है। दोस्तों अभी का ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है बिहार सिविल कोर्ट परीक्षा 2022। अभी अभी विभाग की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है एग्जाम के रिगार्डिंग और एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग। देख लीजिए, लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है। परीक्षा तिथि, एडमिट कार्ड, दिसंबर में आपको एग्जाम होगी। सारी जानकारी इस वीडियो में बिहार सिविल कोर्ट परीक्षा के बारे में बताएंगे और एडमिट कार्ड के बारे में, एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड हो रही है, सो कौन सी वेबसाइट से आप डाउनलोड कर पाएंगे, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इसलिए यह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है वे सभी स्टूडेंट के लिए जो बिहार सिविल कोर्ट परीक्षा का इंतजार कर रहे हैं और एडमिट कार्ड डाउनलोड होने का इंतजार कर रहे हैं। तो बिना स्किप के वीडियो को पूरा देखिएगा। विभाग की तरफ से जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जो कि डाउनलोड करके इस वीडियो में बताने वाले हैं, इसलिए बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखिएगा। इससे पहले हमारे चैनल पर अपने चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन करिएगा डेली बेसिस ऐसा ही वीडियो पाने के लिए। दोस्तों वीडियो में बने रहिए। चलिए हम आपको बता रहे हैं कौन सा वेबसाइट से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे, सो आप वीडियो में बने रहिए। देख लीजिए दोस्तों, डाउनलोड कर लिए हैं। अब एक बार आगे देख लीजिए, बिहार सिविल कोर्ट परीक्षा तिथि 2022, चेक एडमिट कार्ड, परीक्षा पैटर्न, डायरेक्ट लिंक। देख लीजिए लिंक दिया हुआ है और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हम दे दिए, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर पाएंगे। बिहार सिविल कोर्ट परीक्षा तिथि, क्लर्क, स्टेनोग्राफर, कोर्ट रीडर और चपरासी के पदों के लिए बिहार सिविल कोर्ट परीक्षा तिथि 2022 की आधिकारिक घोषणा आगामी है। छिहत्तर सौ बिरानवे खुले पदों के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवार को पता होना चाहिए कि परीक्षा दिसंबर 2022 में सभी 38 जिलों में पूरे राज्य में ऑफलाइन प्रारूप में आयोजित की जाएगी। बिहार सिविल कोर्ट में दिसंबर 2022 तक क्लर्क, स्टेनोग्राफर, कोर्ट रीडर और चपरासी के पदों के लिए ऑफलाइन लिखित परीक्षा आयोजित करने का अनुमान है। चलिए आगे देख लीजिए, जिसने बीस, 20 अक्टूबर 2022 तक इनमें से किसी एक पद के लिए ऑनलाइन आवेदन कर दिया है वह परीक्षा देने के लिए पात्र है। लिखित परीक्षा बिहार सिविल कोर्ट परीक्षा दिनांक 2022 की घोषणा करने वाली है। प्रेस विज्ञप्ति में यह भी अनुरोध किया गया है कि उम्मीदवार परीक्षा के बारे में सूचित करने के लिए लगातार देख लीजिए वेबसाइट यहाँ भी दिए हुए हैं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिए हुए हैं, वहाँ पर आप लगातार विजिट करते रहें। चलिए आगे देख लीजिए, बिहार सिविल कोर्ट परीक्षा दिनांक 2022, क्लर्क, चपरासी और कोर्ट रीडर, डिपोजिशन राइटर के विभिन्न पदों के लिए हॉल टिकट बहुत जल्द बिहार सिविल कोर्ट पटना के आधिकारिक वेबसाइट पर पोस्ट किया जाएगा। उम्मीदवार को ऑनलाइन वेबसाइट से बिहार जिला न्यायालय हॉल टिकट डाउनलोड करना है और वेबसाइट पर आपको उपलब्ध कराया जाएगा, जिसे एक्सेस करने के लिए। चलिए आगे बताइए आप कैसे डाउनलोड कर पाएंगे। चलिए उसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। आवेदकों के पास अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासपोर्ट होना चाहिए। नीचे दिए गए विवरण में bihar civil court admit card 2022 के बारे में अधिक जानकारी देखें। परीक्षा के दिन से एक सप्ताह पहले बिहार सिविल कोर्ट परीक्षा दिनांक 2022 हॉल टिकट 2022 की उम्मीद की उम्मीद की जा सकती है। परीक्षा तिथि की औपचारिक घोषणा अभी तक नहीं की गई है। स्टेनोग्राफर के पद के लिए आवेदन की अंतिम तिथि हालांकि अधिकारियों द्वारा 20 नवंबर 2022 तक बढ़ा दी गई है। आगे देख लीजिए, जो भी फॉर्म अभी नहीं भरे हैं तभी भी फॉर्म जो है देख लीजिए, बस 20 तारीख तक आपका डेट था जो कि ख़त्म हो चुकी है। आगे देख लीजिए, एक बार पंजीयन कर पूरा हो जाने के बाद प्राधिकरण आपको परीक्षा की तारीख और एडमिट कार्ड की उपलब्धता के बारे में सूचित करेगा। लिखित परीक्षा में प्रवेश पत्र की कागजी प्रति की आवश्यकता होती है, अन्यथा आपको परीक्षा देने की अनुमति नहीं दी जाएगी। चलिए आगे बता रहे हैं, आगे देख लीजिए एडमिट कार्ड आपको कब डाउनलोड होगा। So Bihar civil court admit card परीक्षा के दिन से 10 से 14 दिन पहले जिला न्यायालय ने बिहार सिविल कोर्ट परीक्षा दिनांक 2022 को अपनी आधिकारिक वेबसाइट देख लीजिए, वेबसाइट देख लीजिए अच्छा पर प्रकाशित किया किया होगा। या चाहे अपने क्लर्क, स्टेनोग्राफर, कोर्ट रीडर या चपरासी के पद के लिए ऑनलाइन आवेदन किया हो तो आधिकारिक तौर पर जारी होते ही हॉल टिकट प्राप्त करने के लिए एक सीधा लिंक नीचे सक्रिय हो जाएगा। लोगों को अपना हॉल टिकट डाउनलोड करना और उसकी प्रतियां प्रिंट करना आवश्यक होगा, क्योंकि इसके बिना ऑफलाइन लिखित परीक्षा में भाग नहीं ले पाएंगे। दोस्तों, आपके पास अगर एडमिट कार्ड नहीं होगा तो आपको परीक्षा नहीं दिया जाएगा, इसलिए हम आपको सारी जानकारी इस वीडियो में बता दिए हैं। लास्ट आपको 20 नवंबर तक फॉर्म भरने का मौका दिया गया था, तो जो भी फॉर्म भरे हुए हैं आप लोग को परेशान नहीं होना है। दिसंबर में आपका एग्ज़ाम होगी, एग्ज़ाम से 10 से 12 रोज़ या 15 रोज़ पहले आपको एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। इसलिए हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लीजिए। जैसे ही हम आपको नए वीडियो प्रोवाइड करेंगे आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। दोस्तों, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हम आपको लिंक दे दिए हैं, वेबसाइट दे दी है, उस पर भी क्लिक करके आप विजिट करते रहेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही था। अगर यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो जितना भी सोशल मीडिया है उस पर दबा के शेयर कीजिए। अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। बहुत सारा स्टूडेंट कमेंट कर, कर रहा था सर एडमिट कार्ड कब जारी होगा, एग्जाम कब होगा, तो सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बता चुके हैं। फिर भी कोई दिक्कत रह जाती है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। बेस्ट ऑफ लक, आपका दिन शुभ हो, टेक केयर, बाय बाय। फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक साथ। जय हिंद, जय भारत।